हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आप लोग के इस समय बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं क्योंकि RO/ARO का नोटिफिकेशन आने वाला है, तो आप लोग के बहुत ज़्यादा ये कमेंट्स रहते हैं कि इसके बारे में डिटेल में एग्जाम्स के बारे में बताइए। तो हमने सोचा किसी ऐसे व्यक्ति से आप लोग को मिलाया जाए जो कि इस एग्जाम के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज रखता हो, बहुत डिटेल में सारी चीज़ें बता पाए। तो अभी हम आए हैं प्रज्ञा प्रवाह चैनल के संस्थापक Dr c l tripathi sir के पास। तो इनसे आज के इस वीडियो में RO/ARO के जो Prelims का एग्जाम, क्योंकि सबसे पहला तो स्टेज तो प्री होता है, तो प्री के बारे में पूरी डिटेल में जानने वाले हैं, कैसा मतलब एग्जाम होता है या क्या इसकी रणनीति होनी चाहिए, सब कुछ आज के इस वीडियो में सर से हम जानने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरीके की और भी वीडियो आप सभी सबको प्राप्त होती रहे। सर हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत आभार विभांशु जी।
RO/ARO का नोटिफिकेशन की चर्चाएं चल रही है, मतलब आने वाला है, तो क्या इसके लिए क्या सही रणनीति प्री के एग्जाम के लिए, क्योंकि सबसे पहला फेज तो प्री हो, तो क्या इसके लिए सही रणनीति क्या होनी चाहिए प्री के लिए?
देखिए, निश्चित रूप से आरओ और एआरओ की वैकेंसी या एपीएस की वैकेंसी, इन सब में निरंतरता नहीं रहती है और जो अभ्यर्थी हैं इसकी बहुत ही बेसब्री से प्रतीक्षा करते रहते हैं और इस परीक्षा को लेकर के भी काफ़ी दिन से इंतज़ार चल रहा था, तो नोटिफिकेशन निश्चित रूप से आने वाला है, लगभग एक हफ्ते में आ जाएगा। और जैसा कि इसका, इसकी परीक्षा में जो पद का नाम ही है उसका नाम ही है समीक्षा, ठीक है। तो समीक्षा और परीक्षा दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इच्छा का अभिप्राय होता है ईक्षण, देखना, और सम माने होता है भली भांति। तो यह जो पद जुड़ा हुआ है यह इसी से जुड़ा ही है कि इस पद में जब हम अपनी कुर्सी पर बैठते हैं तो जो आदेश और निर्देश शासन के स्तर से होते हैं या लोक सेवा आयोग में इनकी की पोस्टिंग होती है, तो जो ऊपर के अधिकारी, अध्यक्ष, चेयरमैन या सचिव, इनके स्तर से जो निर्देश होते हैं, तो जो समीक्षा अधिकारी होते हैं उनका सम्यक ईक्षण, इसी से समीक्षा बना है और इसी से परीक्षा, परीक्षा माने परि माने होता है चारों ओर, इसी से परिता बना है, परिवार बना है। तो परीक्षा माने परि माने चारों ओर ईक्षण, जब देख लेते हैं, परीक्षण कर लेते हैं, ईक्षण और परीक्षण, तो उसी को क्या बोलते हैं, परीक्षा बोलते हैं। तो परीक्षा में भी हमारे जो चारों ओर का वातावरण है उसकी परीक्षा की जाती है, इसीलिए ये जागरूकता का प्रश्न है। अब रही बात रणनीति की, तो रणनीति के संदर्भ में देखिए कि यह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा की अभी तक की जो हम नब्ज टटोलते हैं तो देखते हैं कि जो पुराने प्रश्न पत्र हैं उनकी दोहराव की प्रवृत्ति रहती है। दोहराव की प्रवृत्ति का कारण यह नहीं है कि जानबूझ करके वही प्रश्न दिए जाते हैं, उसका कारण यही है कि देखिए उन्नीस सौ चौरानवे से बहुविकल्पी प्रश्न दिए जा रहे हैं, मतलब पेपर प्रश्न तो पहले से दिए जा रहे हैं, जो पेपर्स हैं वो बाहर आ रहे हैं, अभ्यर्थियों को पेपर भी मिलते हैं। तो जितने भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, पानीपत का युद्ध कब हुआ, ठीक है, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ, इलाहाबाद में कौन था, लखनऊ में कौन नेतृत्व कर रहा था, पटना में कौन नेतृत्व कर रहा था, इस प्रकार के जितनी भी प्रश्न हैं वो महत्वपूर्ण प्रश्न लगभग आ चुके होते हैं। तो इसलिए हमें मतलब सबसे पहली और मुख्य रणनीति यही होनी चाहिए कि जिस प्रकार से हम अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं, उनकी अर्चना करते हैं, ठीक इसी प्रकार से जो पुराने प्रश्न पत्र हैं वो हमारे लिए पूर्वज हैं। जिस प्रकार से पूर्वज हमारे लिए श्रद्धेय होते हैं, माननीय होते हैं, सम्माननीय होते हैं, उसी प्रकार से जो पुराने प्रश्न पत्र हैं आपके लिए श्रद्धेय हैं, माननीय हैं। इनको पूरी तरह से देखिए, समझिए, इनका आदर करिए। आदर करने का अभिप्राय यही है कि जो आए हुए प्रश्न हैं उनको बारंबार रटिए, ठीक है, बारंबार उनको समझिए, उसी के इर्द गिर्द प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पहली रणनीति जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पुरानी परीक्षाओं के प्रश्न पत्र हैं, वो केवल पीसीएस के नहीं, पीसीएस के साथ समीक्षा अधिकारी इसकी आप परीक्षा देने जा रहे हो, फिर जुडिशरी का एग्जाम होता है उसमें भी जीएस के प्रश्न पत्र रहते हैं, एपीओ का एग्जाम होता है उसमें भी जीएस के प्रश्न पत्र रहते हैं। तो इस प्रकार की जितनी भी लोक सेवा आयोग की परीक्षाएं हुई हैं उन परीक्षाओं से संबंधित प्रश्न पत्र आपको पढ़े नहीं होने चाहिए। वो प्रश्न वो सब बिल्कुल क्या होने चाहिए, रटे होने चाहिए, बिल्कुल आपके गले में होने चाहिए, जिससे जैसे ही आप प्रश्न देखें आप उसका बिल्कुल सटीक उत्तर लगाएं। एक बात ये हो गई। दूसरी बात यह है कि करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स से संबंधित प्रश्न आपके बिल्कुल तैयार होने चाहिए। उसके लिए कोई भी एक जैसे सिविल सर्विसेज क्रॉनिकल की बीस रुपये तीस रुपये की मैगजीन आती है, आप उसको देख लीजिए, तमाम यूट्यूब चैनल्स हैं उनको देख लीजिए, ठीक है। वो उसके बाद फिर तीसरी चीज़ ये होती है कि देखिए ये क्या है, ये प्रतियोगिता है। प्रतियोगिता का मतलब यह है कि हम एक से कैसे आगे बढ़ जाएंगे तो हम सेलेक्ट हो जाएंगे, हम पीछे रह जाएंगे तो हम सेलेक्ट नहीं होंगे। तो हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, तो हमको ये देखना पड़ेगा सामान्य रूप से जो जो हमारे साथ प्रतियोगिता में शामिल हो रहे हैं उनके प्रश्न कहाँ कहाँ गलत नहीं होते हैं। तो जैसे राज्य व्यवस्था का पोर्शन है, राज्य व्यवस्था के पोर्शन लगभग सभी लोग तैयार रखते हैं क्योंकि बिल्कुल सरल सा है, महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, राष्ट्रपति है, निर्वाचन है, ठीक है, मूलाधिकार है, नागरिकता है, इनसे संबंधित जो प्रश्न है, इसमें न्यायालय काफ़ी चर्चा में है, तो हमेशा इनसे संबंधित प्रश्न आते हैं, तो इनको आप देख लीजिए। इसके लिए पूर्वावलोकन, जो घटना चक्र का पूर्वावलोकन है उसमें पर्याप्त सामग्री है, उसको आप देख सकते हैं। हमारे प्रज्ञा प्रवाह चैनल में, चूंकि मैं मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना से जुड़ा हुआ हूं, तो प्रज्ञा प्रवाह चैनल में इन सब के जो पॉलिटी से संबंधित, कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित लेक्चर है, बहुत ही सरल भाषा में मेरे द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। इसके अलावा इसी के साथ में प्रज्ञा प्रवाह चैनल का टेलीग्राम चैनल बना है, उसमें जो बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनसे संबंधित पीडीएफ निःशुल्क प्रेषित की जाती है, आप वहाँ से जुड़ करके भी ये सामग्री प्राप्त कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के इसी प्रकार से इन्वायरमेंट से संबंधित वीडियो लेक्चर्स हैं, उनको आप देख सकते हैं। तो हमारे कहने का अभिप्राय यह है कि तीन चीज़ें, करंट अफेयर्स, राज्य व्यवस्था और इन्वायरमेंट, ये चाहे पीसीएस का हो चाहे आईएएस का हो, इसमें अभ्यर्थी लगभग एक दूसरे के समकक्ष रहते हैं क्योंकि इसमें इतनी जटिलता नहीं रहती है। तो इसलिए आप इसमें बिल्कुल लापरवाही नहीं करेंगे। अगर आप इसमें लापरवाही करेंगे तो निश्चित रूप से उन प्रतियोगियों से पीछे हो जाएंगे। तो ये दूसरी चीज़ हो गई। और फिर तीसरी चीज़ यह है कि इसी के साथ साथ आप केवल अगर ये सोचेंगे कि पुराने प्रश्न पत्रों को देख लेने से हो जाएगा तो ऐसा नहीं है। एक सामान्य अध्ययन की कोई भी बुक, जैसे लूसेंट है, हमेशा अपने आप को अपडेट किया रहता है, घटना चक्र का भी है, इसी प्रकार से अरिहंत का भी आती है सरल, मतलब उसके कई पोर्शन आते हैं। एक पोर्शन जो है लगभग जो हमको लगता है कि डेढ़ सौ रुपये उसमें मूल्य है, तो वो वाला भाग लेकर के आप उसको देख सकते हैं। तो सामान्य अध्ययन में मतलब ये तीन चीज़ें अगर आप हैं, आपके पास हैं, तो निश्चित रूप से जो प्रारंभिक परीक्षा का द्वार है आप उसको भेद देंगे, आप उसको पार कर जाएंगे। ये तो हो गई जीएस के संदर्भ में रणनीति। और दूसरी रणनीति इसमें जो कि सामान्य हिंदी भी आती है, सामान्य हिंदी ऐसा पोर्शन है कि इसको लोग सामान्य समझते हैं लेकिन उतनी सामान्य नहीं है। उसके पीछे कारण यह कि कई जगह एक तो प्रामाणिक सामग्री का अभाव है, जैसे इसी बार अभी पीसीएस में अभिज्ञ का विलोम आया था। अब इसमें अधिकांश लोग आ उपसर्ग, जैसे अज्ञान का विलोम ज्ञान होता है, तो उसी प्रकार से लोग अभिज्ञ का विलोम भिज्ञ लगा देते हैं और इस प्रकार से चीज़ें गलत हो जाती हैं। तो वस्तुतः अभिज्ञ में अभि उपसर्ग लगा हुआ है और ज्ञा शब्द है। अभि, अभि, अभि का अभिप्राय होता है अच्छी तरह से ज्ञान, इसी से अभिज्ञान शाकुंतलम बना है। तो अभिज्ञ का विलोम क्या होगा? अनभिज्ञ होगा। इसी प्रकार से ऐसे ढेर सारे शब्द हैं जिनको हमको देखना पड़ेगा, इनके लिए प्रामाणिक सामग्री आपके पास होनी चाहिए। घटना चक्र का एक पूर्वावलोकन आया है सामान्य हिंदी से संबंधित, उसको आप देख लीजिए। उसमें जो, जो आपका सिलेबस इससे मैच करता है उससे संबंधित प्रश्नों को बारंबार दोहराइए। कुछ निश्चित रूप से जैसे उज्ज्वल है, बार बार आता है उज्ज्वल ना, तो इसमें आधा, आधा जा आधा जा दो बार रहेगा, ठीक है। अब प्रज्वल है तो प्रज्वल नहीं रहेगा, लेकिन उज्ज्वल और प्रज्वल के कारण लोग दोनों को इस प्रकार से गलती कर देते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिन पर आप सावधान रहेंगे तो निश्चित रूप से चीज़ें होती जाएंगी, हल होती जाएंगी।
और सर एक दिक्कत और आती है, मान लीजिए चाहे जीएस पढ़ रहे हैं या हिंदी पढ़ रहे हैं, तो मतलब पढ़ते तो हैं लेकिन भूलने वाली समस्या होती है हमारे साथ या फिर और भी बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं तो उनके साथ ये प्रॉब्लम होती है, तो इससे कैसे निदान पाया जाए?
दोस्तों, आप में से जो छात्र BPSC, UPPCS, RO ARO, APS की तैयारी करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि गांधी जयंती के अवसर पर PW के इन कोर्सेज पर 70% तक का discount चल रहा है। यहाँ सबसे पहले बात करें सक्षम बैच की, जो कि 17वीं बीपीएससी के लिए इंग्लिश मीडियम का बैच है। इसमें Prelims प्लस मेंस का सिलेबस कवर कराया जाएगा। इसका फीस तीन हजार चार सौ निन्यानवे रुपये। प्रथम बैच यूपीपीसी 2024 के लिए हिंदी मीडियम का बैच है, Prelims प्लस मेंस का सिलेबस कवर कराया जाएगा। इसकी फीस तीन हजार चार सौ निन्यानवे रुपये। सक्षम 4.0 बैच यूपीपीसी 2024 के लिए इंग्लिश मीडियम का बैच, Prelims प्लस मेंस का सिलेबस कवर कराया जाएगा। साथ साथ इसकी फीस तीन हजार चार सौ निन्यानवे रुपये। समीक्षा बैच जो कि UPPSC RO ARO के लिए Prelims प्लस मेंस का बैच है, फीस इसकी ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये। Sachiv APS batch for UPPSC APS के लिए इंग्लिश मीडियम का बैच है, इसकी फीस सात सौ निन्यानवे रुपये है। दोस्तों, इन कोर्सेज में आपको class notes, study material, PYQ analysis के साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर्स के साथ पढ़ने का मौका मिलेगा। PW के इन कोर्सेज का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जाइए और अपनी क्लासेज को ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। और हाँ, इस छूट का लाभ उठाने के लिए आप स्क्रीन पर दिया गया कूपन कोड हमारा जरूर यूज करिएगा।
ये मनुष्य की बहुत अच्छी विशेषता है कि वो भूलता है।
मनुष्य मरणशील प्राणी नहीं, विस्मरणशील प्राणी भी है। अगर हम सोचें कि अगर ना भूले तो कितने हमारे मान अपमान हमारे भरे हुए हैं, अगर हम उनको ना भूलें तो मेरा शरीर, मेरा मस्तिष्क फट जाएगा। आप सोचिए कि किस प्रकार से अगर किसी ने आपको इंसल्ट कर दिया, वही चीज़ आपके दिमाग में घूमती रहेंगी तो फिर चीज़ें ठीक नहीं हो पाएंगी। अब रही बात, लेकिन एक बैलेंस रहता है कि किस प्रकार से हमको उसको मेमोराइज करना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए तरीका यही है कि जो हम पढ़ें, जो हम पढ़ें, देखिए मस्तिष्क की धारण करने की एक प्रक्रिया होती है। हम लोगों ने फिलोसफी भी मेरा सब्जेक्ट रहा है, तो एक जॉन लॉक फिलोसफर रहे, उनको हमने पढ़ा हुआ है। तो वो कहते थे कि जो मस्तिष्क जो है किस प्रकार से चीज़ों को ग्रहण करता है, उसको एहसास कराना पड़ता है कि ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले ये जैसे कोई व्यक्ति आपके सामने आया और आकर के चला गया, आप उसको याद रखोगे? थोड़ी देर के लिए याद रहेगा, उसके बाद फिर आप भूल जाओगे। फिर जैसे वो आपके पास आया, आपने उसको बैठाया, आओ भाई बैठो, तो बातचीत करेंगे। उसके बाद फिर सपोज करिए कि जो है आपने उसको नाश्ता पानी करा दिया, उसने आपको कोई चीज़ कर दी, फिर एक कैसे, अरे हम तो आपके पिता के मामा के मौसी के बेटे हैं, हमने कहा हाँ हाँ मेरी मौसिया सास वहाँ रहती थी, तो हमने क्या किया, एक दूसरे से कोरिलेट कर दिया, संबंध स्थापित कर दिया, तो फिर वो चीज़ें दिमाग में बैठ जाती हैं। तो इसका कहने का अभिप्राय यह है कि जो चीज़ हम पढ़ें उसको पढ़ने के बाद उसको जो महत्वपूर्ण बिंदु है किताब बंद करके अपनी, मतलब जब भी आप पढ़ो आप कलम ले करके पढ़ो, कापी उत्तर पुस्तिका ले करके पढ़ो, उसको रख दो और दिमाग से जोर, दिमाग से काम करवाओ। आप डार्विन की थ्योरी पढ़ें कि हम जिस चीज़ का जितना अधिक उपयोग करते हैं वो विकसित होती चली जाती है, जिसका उपयोग नहीं करते वो गायब होती जाती है। जैसे हमारे पूंछ थी, ठीक है, अभी पुच्छ कशेरुक बना हुआ है उसका, तो हमने उसका प्रयोग करना बंद कर दिया, गायब हो गई। तो अगर ठीक इसी प्रकार से मस्तिष्क का प्रयोग नहीं करेंगे तो ये भी गायब हो जाएगा। तो इसी प्रकार से जब चीज़ों को दोहराएंगे नहीं तो भी गायब हो, होती चली जाएंगी। तो जो सही तरीका है, सही तरीका यह है कि एक घटना को दूसरी घटना से कोरिलेट करिए। जैसे अभी सपोज करिए कि हमने नागरिकता संबंधी अधिनियम है, हैं, तो अनुच्छेद अनुच्छेद नौ में है कि अगर कोई व्यक्ति भारत की नागरिकता छोड़ देता है, दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है, तो फिर यहाँ की नागरिकता छूट जाएगी, ठीक है। तो हम लोगों ने इसमें जैसे नौ दो ग्यारह मुहावरा है, हिंदी में पढ़े हैं, तो नौ दो ग्यारह माने होता है भाग जाना। अब जैसे आप वहाँ के गए तो छोड़ दिए, अब फिर ग्यारह में क्या है, ग्यारह में नागरिकता से संबंधित अधिनियम है। तो इस प्रकार से एक घटना को दूसरे घटना से आप जोड़ सकते हैं। जैसे हम लोगों ने, मुझे कभी भी हमको लगता है भूलेगा नहीं, अंतिम सांस तक नहीं भूलेगा। जैसे कलिंग युद्ध है, कलिंग युद्ध अशोक से संबंधित है, उसी युद्ध ने अशोक का हृदय परिवर्तन कर दिया। तो उसमें पूछा जाता है किस अभिलेख में, अशोक के किस अभिलेख में इसका उल्लेख किया गया है, तो अशोक के तेरहवें अभिलेख में इसका उल्लेख है, ठीक है, तेरहवें अभिलेख में उल्लेख है। तो हमने इसको इस प्रकार से याद किया कि तेरह क्या होगा, कालिया। ये शोले फिल्म का प्रसिद्ध डायलॉग है। तेरह का मतलब क्या हुआ, तेरहवां, और कालिया से क्या हो गया, कलिंग युद्ध, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कुछ चीज़ें ऐसे आपको बनानी पड़ेगी, है ना। तो ये ये चीज़ें हैं एक दूसरे से कोरिलेट करने की। और दूसरा फिर जैसे हम किसी चीज़ को इसलिए भी याद रखते हैं कि बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। तो जैसे हम किसी चीज़ को लेकर तो आप वहाँ पर लिख दें कि ये 2020 में प्रश्न आया, 2019 में प्रश्न आया, तो हम अपने दिमाग को इस ये डायरेक्शन देते हैं कि it's very important for examination, तो फिर निश्चित रूप से वो चीज़ हमारे दिमाग में बैठती है। तो ये, इसके तीन बिंदु हैं। सबसे पहले जो आप पढ़िए, उसको पढ़ने के बाद उसको किताब बंद कर दीजिए, उसी जैसे एक पैराग्राफ पढ़ें किताब बंद कर दीजिए और उसको अपनी जो डायरी है, अपनी उत्तर पुस्तिका है, उसमें से सोचिए कि हमने क्या पढ़ा है, उसको नोट करिए। नोट करने के पश्चात फिर दोबारा उसको शाम तक एक बार दोहरा लीजिए। आप हम लोग डिस्कशन करते हैं, उपनिषद का प्रसिद्ध वाक्य है वादे वादे जायते तत्वबोधा। साक्रेटिस भी कहते थे discussion is the best theory for learning ना। तो याद करने के लिए दिमाग में धारण कर ले के जो आपके मित्र हैं उनसे आप कह दिए चलो ये पूछो, हमने पढ़ा हुआ है, आप उनसे पूछिए, वो आपसे पूछेंगे, फिर एक एक दूसरे से इस प्रकार से एक घटना को दूसरे घटना से कोरिलेट करेंगे तो निश्चित रूप से वो चीज़ें दिमाग में बैठती चली जाएंगी।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे व्यूअर्स और हमें जो है इतना अच्छा गाइडेंस देने के लिए। सर
जी जी, निश्चित रूप से हम यही कहेंगे, एक जब भी इस प्रकार की बात आती है, जैसे आपने कहा कि एक इसी के साथ साथ भूलते हैं तो एक हताशा आती है, कई बार हमने परीक्षा में फेल होते हैं, फिर लगता है कि अरे नहीं हो पाएगा ना, तो इस प्रकार ये सामान्य, ये हम, हम जैसे बा, की बात नहीं है। आप देखिए अर्जुन थे, दिव्यास्त्र, इंद्र, इंद्र उनके क्या थे, पिता थे, भगवान उनका रथ हाँकते थे, लेकिन वो भी जब युद्ध भूमि में जाते हैं तो भी हतोत्साहित हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं। तो ये सामान्य प्रवृत्ति है। लेकिन यहाँ पर फिर हमको हमेशा इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा कि बाधाएं वस्तुतः हम मनुष्य हैं, इसलिए हमारे जीवन में बाधाएं आएंगी। अटल बिहारी वाजपेयी कहा करते थे, बाधाएं आती हैं आएँ, घिरले प्रलय की घोर घटाएं, कदम मिलाकर चलना होगा। तो हमको इस प्रकार से उस पूरे भाव से आगे बढ़ना होगा। एक जो पढ़ने लिखने की बात है उसमें है कि कुछ लिख कर सो, कुछ पढ़ कर सो, आज तू जहाँ सोया है कल उसके आगे बढ़ कर सो, है ना। तो ये हमारी प्रवृत्ति होनी चाहिए कि आज के विभांशु कल के विभांशु से और आगे होने चाहिए। जो कल का विभांशु है आज के विभांशु से और आगे होना चाहिए। हमारी प्रतियोगिता वस्तुतः अन्य प्रतियोगियों से नहीं, हमारी प्रतियोगिता खुद से है। हम अपने आप से पूछें, जब हम शीशा देखते हैं, अपना बाल झाड़ते हैं, सब कुछ करते हैं, तो अपने आप से पूछें, यह जन्म हुआ किस अर्थ हो, समझो जिसमें यह व्यर्थ न हो, कुछ तो सदुपाय करो तन को, न रहो न निराश करो मन को। तो क्यों? क्योंकि ईश्वर ने तुम्हें करदान किए, ईश्वर ने तुम्हें करदान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए, समीक्षा अधिकारी की वस्तु आ गई है, एपीएस की वस्तु आ गई, पीसीएस की वस्तु आ गई है, तुम प्राप्त करो उनको न हो, फिर यह है किसका दोष कहो। तो हम अपने ऊपर उत्तरदायित्व लेंगे तो निश्चित रूप से हमें सफलता मिलेगी। और आज नहीं तो कल हमारी जो हमारे सपने हैं वो साकार होंगे। और हमें मान के चलना पड़ेगा कि जो वहाँ पर सुप्रीम पावर है वो न्यायी है, वो अन्याय करता है। तो जो एक वाक्य है कि जस करनी तस भो न तस भोगहु ताता, नरक जात अब क्यों पछताता। अगर आपने अच्छा किया है तो आपको स्वर्ग मिलेगा, है ना। भगवान राम कहते हैं, भगवान जब वो दुखी होते हैं तो कहते हैं कि उनसे भरत से कि को न कहो कि सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। कोई किसी को न सुख देने वाला है न दुख देने वाला है। हे भाई, निज कृत कर्म, आपने जैसा कर्म किया है वैसा आपको भोगना पड़ेगा। तो एक बिल्कुल एक निष्ठुर वाक्य है, इसका अभिप्राय सकारात्मक भी है कि आप अच्छा कर्म करोगे, आप पूरे मन से पढ़ोगे, उसके बाद पूरा जीवन पड़ा है, आप जैसा चाहो वैसा अपना जीवन जी लो। लेकिन इस समय अगर आपने लापरवाही की तो फिर वो आपके लिए क्षम्य नहीं होगी। इसलिए हर क्षण का उपयोग करिए। नदियों जैसा आदर पाना है तो पर्वत छोड़ निकलना होगा। ठीक है, आभार बहुत बहुत।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा वीडियो में सर ने स्ट्रेटजी भी बताई या फिर बहुत सारी बातें जो भी, क्योंकि कहीं ना कहीं हम पढ़ते हैं तो भूलने वाला सिलसिला लगा रहता है, तो उसके बारे में सर ने मतलब डिटेल में सारी चीज़ें डिस्कस की। यदि आप लोग सर से और भी मार्गदर्शन लेना चाहते हैं, जैसा कि सर ने बताया कि प्रज्ञा प्रवाह यूट्यूब चैनल है, उसका भी लिंक और साथ साथ टेलीग्राम चैनल का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सर का दे देंगे, वहाँ से जाकर आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से मार्गदर्शन ले सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आज का आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। यदि वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।